हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आर्ट एंड कल्चर के एक important topic Indian dance form में से Bharatnatyam को कवर करेंगे। Bharatnatyam को फायर डांस भी कहा जाता है क्योंकि Bharatnatyam के मूवमेंट्स डांसिंग फ्लेम की तरह होते हैं। Bharatnatyam बेसिकली दो वर्ड से मिलकर बना है, भरत और नाट्यम। कहा जाता है कि भरत मुनि जिन्होंने नाट्य शास्त्र की रचना की है, उन्हीं के नाम पर इस डांस फॉर्म को Bharatnatyam कहा जाता है। और तमिल भाषा में नाट्यम का मतलब होता है डांस। बट कुछ स्कॉलर्स मानते हैं कि भाव, राग और ताल के फर्स्ट फ्यू लेटर्स को जोड़कर भारत बनता है। और ये स्कॉलर्स मानते हैं कि Bharatnatyam में भारत का मतलब है भाव, राग और ताल। Bharatnatyam one of the oldest dance form है। पुराने समय में एक डांस हुआ करता था सादिर, जिसे तमिलनाडु की देवदासीज या टेम्पल डांसर्स परफॉर्म किया करती थी एज सोलो डांसर्स। सादिर को दाशी अट्टम भी कहा जाता था और माना जाता है कि Bharatnatyam सादिर से ही ओरिजिनेट हुआ है। अंग्रेज़ों के आने से पहले हमारी सोसाइटी में देवदासीज की एक रेस्पेक्टेबल पोजीशन हुआ करती थी, बट ब्रिटिश कॉलोनियल रूल के दौरान देवदासीज को बहुत ही घृणित तरह से देखा गया और देवदासी सिस्टम डिक्लाइन हो गया। इनफैक्ट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 23 में भी इसे बैन किया गया है। तो ऐसे में Bharatnatyam भी ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट ही हो चुका था। बट ई कृष्णा अय्यर, जो कि एक प्रोमिनेंट फ्रीडम फाइटर थे, उनके एफर्ट्स के कारण Bharatnatyam फिर से रिवाइव हो पाया। और रुक्मिणी देवी अरुंडेल जैसी फेमस Bharatnatyam आर्टिस्ट की वजह से ये डांस फॉर्म आज की डेट में हमारे देश में ही नहीं बल्कि दूसरे देशों में भी जानी जाती है। रुक्मिणी देवी अरुंडेल के अलावा यामिनी कृष्णामूर्ति, लक्ष्मी विश्वनाथन, पद्मा सुब्रमण्यम, मृणालिनी साराभाई और मल्लिका साराभाई जैसी फेमस Bharatnatyam आर्टिस्ट ने इस डांस फॉर्म की ख्याति दूर दूर तक पहुंचाई है। क्योंकि सादिर एक सोलो डांस फॉर्म थी और Bharatnatyam उसी से ओरिजिनेट हुआ है, इसीलिए Bharatnatyam में भी पहले सोलो डांस परफॉर्मेंस ही हुआ करती थी और इसमें डांसर फीमेल हुआ करती थी। और जब ये सोलो डांसर अपनी परफॉर्मेंस में कई सारे रोल्स प्ले करती थी तो उसे कहा जाता था एकचार्य लास्यम। बट आजकल इस डांस फॉर्म को पुरुष भी कर रहे हैं और ये डांस फॉर्म आजकल ग्रुप्स में भी की जाती है। इसी साल फरवरी में दस हज़ार Bharatnatyam डांसर्स ने चेन्नई में एक साथ डांस करके पुराने वर्ल्ड रिकॉर्ड को तोड़ दिया। थंजावुर टीचर्स चिन्नैया, पोनैया, वादिवेलु और शिवनंदम, जिन्हें तंजोर क्वार्टलेट भी कहा जाता है, इन्होंने ये बताया कि Bharatnatyam की डांस परफॉर्मेंस सात स्टेजेस में परफॉर्म की जाती है। Bharatnatyam प्रेजेंटेशन शुरू होती है अलारिप्पू के साथ, उसके बाद जाति स्वरम, फिर शब्दम, वर्णम, पदम, जवली और अंत में थिल्लाना। जैसे कि हमने पहले कहा कि Bharatnatyam प्रेजेंटेशन की ये पहली स्टेज है। इस स्टेज में बेसिक डांस पोस्चर के साथ साथ रिदमिक सिलेबल्स से शुरुआत की जाती है। सिलेबल्स मतलब एक वोवल साउंड वाले वर्ड्स।
इस स्टेज में डांसर बेसिकली अपने पोस्चर से भगवान की वंदना करता है, भगवान के आशीर्वाद के लिए, ब्लेसिंग्स के लिए। अगली स्टेज है जाति स्वरम। इस स्टेज में जो म्यूजिशियंस हैं वो संगीत की मुख्य धुन यानी मेलोडी को बजाना शुरू कर देते हैं और इस स्टेज में डांसर नृत्य का प्रदर्शन करती हैं, यानी बेसिक डांस मूवमेंट्स और poses but without any expressions. जाति स्वरम के बाद परफॉर्मर नेक्स्ट स्टेज में एंटर करता है जो है शब्दम। इस स्टेज में परफॉर्मर अपने डांस में एक्सप्रेशंस ऐड करना शुरू करता है, अभिनय ऐड करना शुरू करता है। इसी स्टेज में अपने डांस के दौरान ड्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के थ्रू स्टोरीज को रिप्रेजेंट करता है, यानी नाट्य का प्रदर्शन करता है। और इस नाट्य प्रदर्शन में मुख्यतः भगवान को प्रेज किया जाता है। इसके बाद जो अगली स्टेज है वो है वर्णम। पूरी Bharatnatyam की जो कोर परफॉर्मेंस है वो इसी स्टेज में की जाती है और इस स्टेज में परफॉर्मर नृत्य का प्रदर्शन करता है, जिसमें डांस के माध्यम से सेंटिमेंट्स और इमोशंस इवोक किए जाते हैं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स और राग के साथ सिंक्रोनाइजेशन में। इस फेज में एक्सप्रेशंस के लिए बॉडी पोस्चर्स और हैंड जेस्चर्स यानी मुद्राओं का इस्तेमाल किया जाता है। पूरी की पूरी Bharatnatyam परफॉर्मेंस में सबसे ज़्यादा जो समय है वो इसी स्टेज में लगाया जाता है। अगली स्टेज है पदम। इस स्टेज में म्यूज़िक लाइट होने लगता है, डांस और ज़्यादा इमोशनल, यानी एक बार फिर नृत्य से निकलकर परफॉर्मर अब फिर से नाट्य का प्रदर्शन करने लगता है। इस स्टेज में परफॉर्मर अपने अभिनय और एक्सप्रेशन से स्पिरिचुअल मैसेज देता है। इसके बाद जो अगली स्टेज है वो है जावली। इसमें शॉर्ट लव लिरिक्स परफॉर्म किए जाते हैं बट फास्टर टेम्पो में। जावली स्टेज जो है वो पदम स्टेज से भी काफ़ी छोटी होती है ड्यूरेशन में। और अंत में Bharatnatyam की लास्ट स्टेज थिल्लाना के साथ Bharatnatyam की परफॉर्मेंस को एंड किया जाता है। इस स्टेज में नृत्य का प्रदर्शन किया जाता है, यानी इस स्टेज में भी डांस परफॉर्मेंस के दौरान किसी भी तरह के कोई एक्सप्रेशंस नहीं दिए जाते हैं। तो ये थे Bharatnatyam रिसाइटल के सात एलिमेंट्स। किसी भी Bharatnatyam परफॉर्मेंस में आपको Indian Classical dance के दोनों एस्पेक्ट्स देखने को मिलते हैं, लास्य और तांडव। लास्य का मतलब होता है ग्रेस, भाव, रस और अभिनय, और तांडव का मतलब होता है रिदम और मूवमेंट। Bharatnatyam के दौरान परफॉर्मर के नीज जो है वो हमेशा बेंट रहते हैं और वेट दोनों फीट्स पर इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड। इमोशंस को डिपिक्ट करने के लिए मेजर एम्फेसिस जो है वो मुद्राओं पर होता है, यानी हैंड जेस्चर्स और बॉडी पोस्चर्स के कॉम्बिनेशन पर। और ऐसी ही एक इंपॉर्टेंट मुद्रा है कटक मुख हस्त। हस्त का मतलब होता है हैंड, और ये मुद्रा ओम को सिंबलाइज करती है। तो ये थी डिटेल्स Bharatnatyam की। नेक्स्ट वीडियो में हम कुचिपुड़ी की डिटेल्स देखेंगे। इंडिया की हिस्ट्री और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को डिटेल में समझने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching Bookstawa.